आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं तेज़ी से TLC infection को कम करने वाले इंजेक्शन के बारे में। TLC infection पंद्रह हज़ार है या फिर बीस हज़ार या तीस हज़ार, इतना ज़्यादा अगर बढ़ गया है तो ऐसी कंडीशन में डॉक्टर द्वारा कौन सा इंजेक्शन लगाया जाता है ताकि TLC infection को आराम से कम कर सके। साथ ही साथ हम जानेंगे इस इंजेक्शन की dose, price, precaution, side effect और इस इंजेक्शन से रिलेटेड बहुत सारी बातें आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं TLC infection होता क्या है। तो देखिए गाइस, ध्यान से देख लीजिए, ध्यान से सुन लीजिए। TLC एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो हमारे ब्लड में हो जाता है। किसी गलत खान पान की वजह से या फिर किसी बीमारी की वजह से TLC बढ़ जाती है। शरीर का कोई अंग जल जाता है या कट फट जाता है या फिर और किसी रीजन से TLC infection बढ़ जाता है। नॉर्मल जो TLC होती है वो चार हज़ार से ग्यारह हज़ार के बीच होती है। अगर इससे ऊपर हो जाती है तो ब्लड में इन्फेक्शन हो चुका है, TLC जो है वो बढ़ चुकी है। कितना ज़्यादा बढ़ गई है इस चीज़ को चेक करने के लिए सीबीसी टेस्ट कराया जाता है। सीबीसी टेस्ट में पता लग जाता है कितनी ज़्यादा TLC बढ़ी हुई है। सीबीसी की फुल फॉर्म होती है कंप्लीट ब्लड काउंट। इस टेस्ट की हेल्प से पता लग जाता है। TLC बढ़ जाने पर इसके कुछ सिम्टम्स भी दिखाई देते हैं, लाइक बहुत ज़्यादा फीवर होना, 101, 102, 103। इसके अलावा हाथ पैरों में दर्द होना, बेचैनी होना, कमजोरी, थकान, कामकाज करने में बहुत ज़्यादा परेशानी होना, इस तरह के कुछ सिम्टम्स भी दिखाई देते हैं। अब हम जान लेते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में, यानी TLC infection को कम करने वाले इंजेक्शन के बारे में। तो देखिए, इनको घटाने के लिए डॉक्टर द्वारा बहुत ज़्यादा इफेक्टिव मेरो इंजेक्शन को यूज़ कर सकते हैं। मेरो इंजेक्शन का TLC को तेज़ी से कम करने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है। मेरो इंजेक्शन में मेरोपेनम नाम का एक साल्ट होता है जो बढ़ी हुई TLC को बहुत तेज़ी से कम करता है। TLC अगर पंद्रह हज़ार हो गई है या बीस हज़ार हो गई है, पच्चीस हज़ार या तीस हज़ार, अगर इतनी ज़्यादा भी TLC बढ़ी हुई है तो ये इंजेक्शन तेज़ी से कंट्रोल कर देता है। और ध्यान रखें, अगर TLC infection का ट्रीटमेंट सही टाइम से नहीं लेते हैं तो ये ब्लड कैंसर में बदल जाता है। इसलिए सही टाइम से TLC infection का ट्रीटमेंट होना ज़रूरी होता है। तो मेरोपेनम इंजेक्शन की हेल्प से TLC को कम कर सकते हैं। अगर तीस हज़ार तक भी किसी पेशेंट की TLC बढ़ गई है तो इसको तेज़ी से कवर अप करने के लिए मेरो इंजेक्शन को लगाया जाता है। वैसे अगर किसी की दस हज़ार, दस हज़ार तो नॉर्मली हो गई, किसी की बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार इतनी ज़्यादा TLC है तो उसमें मोनोसेफ वगैरह के इंजेक्शन चल जाते हैं या बिगटम वगैरह के इंजेक्शन चल जाते हैं जो इसके अंदर सेफ्ट्राइक्सोन होता है। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा TLC बढ़ जाती है, जैसे पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, अगर इतनी ज़्यादा TLC बढ़ जाती है फिर आपको बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है, आपने मेरो इंजेक्शन को यूज़ करना है। ये इंजेक्शन बढ़ी हुई TLC को काफ़ी अच्छे से कंट्रोल करता है। बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार इतनी ज़्यादा TLC को ये इंजेक्शन बहुत तेज़ी से कम करता है।
तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट्स। अब हम जान लेते हैं डोज के बारे में। डोज की बात की जाए तो आईवी रूट से इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। ड्रिप में मिक्स करके आईवी रूट से इस इंजेक्शन को पेशेंट को चढ़ा सकते हैं। मेरोपेनम इंजेक्शन की जो डोज होती है वो ट्वेंटी एम जी पर के जी होती है, यानी आपने बीस एम जी पर के जी के हिसाब से डोज को कैलकुलेट करना है और दिन में तीन बार के हिसाब से आप इसको दे सकते हैं टी डी एस के रूप में। अब मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता देता हूँ। मान लीजिए कोई दस किलो का बच्चा है और डोज हमने कितनी बताई, बीस एम जी पर के जी, तो दस इंटू बीस बराबर दो सौ एम जी, यानी बच्चे को दो सौ एम जी डोज दे सकते हैं। वहीं अगर कोई बीस किलो का बच्चा है तो बीस इंटू बीस बराबर चार सौ एम जी, बच्चे को चार सौ एम जी दवाई दे सकते हैं। इस हिसाब से डोज को कैलकुलेट की जाती है। जितना भी वेट है, कोई अडल्ट है या बच्चा है, कोई चालीस किलो का है, पचास किलो का है, तो उसे आपने ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देना है। जितनी भी डोज आएगी वो आपने बच्चे को देनी है या बड़े को देनी है। इस हिसाब से मेरोपेनम इंजेक्शन को लगाया जाता है। और मेरोपेनम इंजेक्शन एरिस्टो कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। वन ग्राम का ये इंजेक्शन होता है जिसका एम आर पी नौ सौ उन्नीस रुपये होता है। और मेरोपेनम नाम का इसमें एक साल्ट होता है और ये आपको ढाई सौ एम जी, पाँच सौ एम जी और वन ग्राम में देखने को मिल जाएगा। और गाइस अब हम जान लेते हैं इसके कुछ प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ के बारे में। आपने डायरेक्टली इस इंजेक्शन को नहीं लगाना है, इसके कुछ प्रिकॉशंस भी होते हैं जिसका आपको खास ख्याल रखना है। जैसे अगर किसी पेशेंट को एपिलेप्सी की प्रॉब्लम है, यानी अगर कोई मिर्गी का, किसी पेशेंट को मिर्गी का दौरा पड़ता है या लिवर किडनी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, तो ऐसी कंडीशन में इस इंजेक्शन को ना लगाने की सलाह दी जाती है। ऐसी कंडीशन में साइड इफ़ेक्ट आ सकता है। इसके अलावा प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग कंडीशन में भी डॉक्टर द्वारा ही इस इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। और इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो headache, vomiting, nausea, itching, diarrhoea, इस तरह का कॉमन साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन को कभी-कभी आ जाता है, जो एक दो दिन में ठीक हो जाते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।